आपका पहले बताइए कि कोड कितना है। ये हमको नहीं दिखाइए, कोडवा बताइए।
कोड बोलिए ना। उनका एरियल बहुत बड़ा है तो वो कनेक्ट कर लेता है कहीं से।
किनका एरियल?
और वही गिरिराज बाबू का एरियल जो है ना पीछे, वो टावर बहुत बड़ा है तो कहीं से कनेक्ट हो जाता है, तो वहीं से आया होगा डाटा उनके पास।
हाँ। हाँ।
आज ये लोग कह रहा है कि विश्व में जो है सबसे ज़्यादा जनसंख्या भारत का हो गया। जब जातीय जनगणना की बात करने लगे तो इन लोगों के पेट में दर्द होने लगा।
कहाँ दर्द हो रहा है?
अगर हिम्मत है तो पूरे देश में जातीय जनगणना करावे। कौन ऐसा बीजेपी का नेता है जो यह बोल सकता है कि देश में जातीय जनगणना होगा? बोले, क्या मुसलमान ही एक दर्जन बच्चा पैदा करता है? Dalit लोग में भी एक दर्जन बच्चा पैदा करता है। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर, जिसको हम लोग दुनिया के सबसे बहुत बड़ा विद्वान मानते हैं, वो भी सोलह भाई बहन थे। तो यह Giriraj Singh यह देश विरोधी लोग है। और वो गोदी मीडिया जो है वो तो पान खा लिया है।
पान खा लिया।
हाँ, सुपारी अटक गया उसके मुंह में। जिस दिन उसके गला से सुपारी निकलेगा, मोदी जी कैंची लगा के खींचेंगे, उस दिन फिर बोलना शुरू होगा।
कौची बोले हैं मलिक जी?
जो लोग खुद तारी पार हैं, जो लोग इस देश से, जिस लोग को निकालने की बात हो रही थी, आज देश के गृह मंत्री बन गए हैं, तो बड़का एकदम आ, संत हो गए हैं।
केस उस हो जाएगा सर आप पर, विधायक जी Dalit कौन जात हैं?
क्या फर्क पड़ता है? हम्म, मुसहर जात से।
मुसहर जात के।
हम्म,
तो मुसहर जात में सर आपका कोड है। 2011 के बाद हमारे देश में जनगणना नहीं हुई, उसके बावजूद कहा जा रहा है अभी कि देश में सबसे ज़्यादा आबादी हो गई पूरी दुनिया में, चीन से भी ज़्यादा। 2021 में जनगणना होना था लेकिन कोरोना के चलते नहीं हुआ। कोरोना के बाद चुनाव हुए, लोग विधानसभा चुनाव हुए कई राज्यों में, लेकिन जनगणना नहीं हुई। अब गिरिराज सिंह का इस पर बयान आया है। गिरिराज सिंह जो केंद्रीय मंत्री हैं, भाजपा के नेता हैं, सांसद हैं, कह रहे हैं कि एक खास वर्ग के लोग जो 12 बच्चे पैदा करते हैं उनकी वजह से जनगणना नियंत्रण कानून लागू होना चाहिए। तो इस मुद्दे पे बात करेंगे। हमारे साथ राष्ट्रीय जनता दल के विधायक हैं अलौली से Rambriksh Sada जी। सर, आपका पहले बताइए कि कोड कितना है। ये हमको नहीं दिखाइए, कोडवा बताइए।
कोड बोलिए ना।
हैं, हम बोले।
हाँ।
अच्छा, मान के चलिए आपके यहाँ जाति जनगणना करने वाले गए मास्टर साहब, तो पूछेंगे ना कौन जात हैं?
हम्म, मुसहर जात से।
मुसहर जात के।
हम्म,
तो मुसहर जात में सर आपका कोड है एक सौ अंठावन।
एक सौ अंठावन है। इसलिए हम नहीं बता पाए थे कि एक बार पेपर वाला गलत छाप दिया था, उसमें हम लोगों का कोड एक सौ साठ या पैंसठ चला गया था, साठ चला गया था, तो जिसके चलते कुछ कन्फ्यूजन में थे।
हाँ हाँ, साठ चला गया। हाँ हाँ, दो है। हम्म
तो अब कन्फ्यूजन आपके यहाँ तो जो भी कागज़ होगा तो तो रॉयल कागज़ होगा।
हम्म हम्म हाँ,
अब कन्फ्यूजन दूर हो गया, एक सौ अंठावन हम लोगों का मुसहर जाति का कोड है।
इसलिए भी जरूरी है अपने लोगों को बताइएगा ताकि कोई मास्टर साहब जानबूझ के या गलती से दूसर कोडवा नहीं भर दे, नहीं तो जात होगा आपका और गिना जाएगा दूसर जात में।
नहीं, ये हम लोग अब यहाँ से जाते हैं और इस बात को हम लोग अपने क्षेत्र में हर जगह मीडिया के माध्यम से, फिर लोगों के माध्यम से या फिर चल के सभा के माध्यम से हम लोगों को अपने लोगों को सूचित करेंगे कि आपका कोड एक सौ अंठावन है, इसलिए कोई भी आवे तो आप एक सौ अंठावन अपना कोड बताइए और उसी में आपका आंकड़ा भरा जाएगा।
हम्म। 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 हम्म।
और हम लोगों का कार्यक्रम तय हो गया है आ, हर जगह पार्टी की ओर से, तो उसमें भी हम लोग यह बात को रखने का काम करेंगे।
एकदम असली जुड़वाइए।
जी, यह बात हम लोग रखने का उसमें भी काम करेंगे।
हाँ, तब पासवान का 87 है, पासी का 115 है और धोबी जो है वो कोड है पंचानवे। तो ये जो प्रमुख दलितों में जो जातियां हैं उनका हम बता दिया। चमार जाति जो है, देखिए चमार, मोची, रविदास, चमार रविदास, चमार रोहिदास, चर्मकार, इनका कोड है साठ। और बाकी जो है एक अलग से इसका हम वीडियो बना देंगे, सब जाति का बता देंगे, है ना, तो उसमें सबको पता चल जाए। हाँ सर, तो ये जो गिरिराज सिंह का बयान है उस पर क्या कहेंगे?
सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद देता हूँ और माननीय गिरिराज सिंह का जो बयान आया है,
हम्म।
खुद गिरिराज सिंह को सोचना चाहिए, वह केंद्रीय मंत्री हैं और उनको खुद सोचना चाहिए कि जब इस देश में 2010 के बाद, 11 के बाद जनगणना नहीं हुआ है, तो फिर इस बात को वह दावा नहीं कर सकते हैं कि विश्व में सबसे ज़्यादा जनसंख्या भारत का है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अभी तक तो जनगणना हुआ नहीं, तो उसको कैसे पता चल गया?
कहने तो विदेश में सर्वे हो गया।
वो उनका एरियल बहुत बड़ा है तो वो कनेक्ट कर लेता है कहीं से, और वही गिरिराज बाबू का एरियल जो है ना पीछे, वो टावर बहुत बड़ा है तो कहीं से कनेक्ट हो जाता है, तो वहीं से आया होगा डाटा उनके पास।
किनका एरियल? हाँ। हाँ। हाँ।
जब तक इस देश में ये आपका जनगणना नहीं हो जाता है तब तक इस बात का अंदाज़ा लगाना मुश्किल है कि इस देश में सबसे ज़्यादा जो है सो पूरे विश्व का संख्या है।
हम्म। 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 बट चाइना फेल कर दिया।
और ये हाँ, आज ये लोग कह रहा है कि विश्व में जो है सबसे ज़्यादा जनसंख्या भारत का हो गया।
हम्म।
आज जब हम लोगों के नेता आदरणीय बाबू लालू प्रसाद यादव जी और आदरणीय तेजस्वी यादव जी और माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी जब जातीय जनगणना की बात करने लगे तो इन लोगों के पेट में दर्द होने लगा, बहुत विरोध किया सरकार।
कहाँ दर्द हो रहा है?
हम लोगों का अगर नहीं दर्द हो रहा है तो पूरे देश में अगर हिम्मत है, हम कहते हैं गिरिराज सिंह को और देश का आदरणीय प्रधानमंत्री को, अगर हिम्मत है तो पूरे देश में जातीय जनगणना करावे।
तो भाजपा वाला भी गए थे दिल्ली प्रधानमंत्री से मिलने, विधायक जातीय जनगणना के लिए नहीं गए थे?
कौन चीज के लिए? वो मिलने के लिए थोड़े गए थे, वो तो नीतीश बाबू के पीछा पीछा चल गए थे डरे।
तो नीतीश जी से कहल डरेंगे।
डरते डरे नहीं, उस समय सरकार में थे तो नीतीश बाबू गए थे तो वो भी पीछा पीछा चल गए। वो कथिल जाएंगे कहने के लिए? अगर वो कहते हैं तो उनका नेता आके बयान दे कि इस देश में जातीय जनगणना होगा, दे उसका नेता बयान देगा। कौन ऐसा बीजेपी का नेता है जो यह बोल सकता है कि इस देश में जातीय जनगणना होगा? बोले।
तो जब विधानसभा में पास हुआ था तब भाजपा की नहीं सरकार थी नीतीश के साथ?
विधानसभा में पास हुआ था तो भाजपा की सरकार थी नीतीश कुमार के साथ। अगर वह लोग उसमें नहीं भी साथ देता पास कराने में तो हम लोगों के पार्टी राष्ट्रीय जनता दल आदरणीय नेता बाबू तेजस्वी यादव के समर्थन में आ, उनको समर्थन करता उनके नेतृत्व में।
ये सब तो हो ही गया। वो जो कह रहे हैं कि देश के डेढ़ सौ जिला ऐसे हैं जहाँ के लोग जो एक दर्जन बच्चा पैदा करते हैं वो लोग जनसंख्या बढ़ाए हुए हैं।
देखिए, गिरिराज बाबू जो बोलते हैं इस देश के बारे में और देश में जो जितना जिला का उन्होंने आंकड़ा दिया, डेढ़ सौ का उन्होंने आंकड़ा दिया है, हम कहना चाहते हैं उनका सीधे आप जान जाइए, भारतीय जनता पार्टी आरएसएस से संचालित होती है।
डेढ़ सौ
उनका सीधा एजेंडा है मुसलमान भाइयों को टारगेट करना। हम आपसे पूछना चाहते हैं, क्या मुसलमान ही एक दर्जन बच्चा पैदा करता है? Dalit लोग में भी एक दर्जन बच्चा पैदा करता है। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर, जिसको हम लोग दुनिया के सबसे बहुत बड़ा विद्वान मानते हैं, वो भी सोलह भाई बहन थे। तो यह Giriraj Singh यह देश विरोधी लोग है। बीजेपी के लोग देश में सद्भावना नहीं चाहता है, सांप्रदायिक ताकतों को बढ़ावा देना चाहता है, देश में दंगा फसाद कराना चाहता है और Hindu Muslim करके इस देश में फिर यह चुनाव जीतना चाहता है चौबीस के। लेकिन यह संभव नहीं है। लोग जान गया है इसके चाल के कि क्या सब करने वाला है। आज काहे चुप है बीजेपी के लोग? काहे प्रधानमंत्री जी, काहे गृह मंत्री जी, ये तमाम लोग काहे वक्तव्य देते हैं? ये मलिक साहब जो बोल रहे हैं उस पर क्यों नहीं बोलते हैं? क्यों चुप है? सांप सूंघ गया, बोले उस पर।
मीडिया वाला भी चुप है,
अब वो गोदी मीडिया जो है वो तो पान खा लिया है, हाँ सुपारी अटक गया उसके मुंह में।
पान खा लिया।
जिस दिन उसके गला से सुपारी निकलेगा, मोदी जी कैंची लगा के खींचेंगे, उस दिन फिर बोलना शुरू होगा।
कौची बोले हैं मलिक जी
मलिक जी बोले हैं कि इसमें जो है से पता था सरकार के कि हमारे इतना सेना जो है से शहीद होने वाले हैं, और उस समय पुलवामा में उस समय उन्होंने हेलीकॉप्टर के भी मांग किया तो वो कहा कि नहीं छोड़ो, कोई ज़रूरत नहीं है।
पुलवामा?
ऐसे ऐसे देश के प्रधानमंत्री जी होते हैं, ऐसे ऐसे गृह मंत्री जी होते हैं, जो लोग खुद तारी पार हैं, जो लोग इस देश से जिस लोग को निकालने की बात हो रही थी आज देश के गृह मंत्री बन गए हैं, तो बड़का एकदम संत हो गए हैं।
केस उस हो जाएगा सर आप पर विधायक जी Dalit
क्या फर्क पड़ता है? फर्क क्या पड़ता है? Dalit सदियों से सताया गया, लेकिन सच बोलना जो है हम लोगों के Dalit वर्ग की लोग को सबसे बहुत बड़ा खूबी है। इसीलिए सच बोलना और सच को रखना आपके सामने में, मीडिया के सामने में, आपके माध्यम से जनता तक पहुंचाना, यह हम लोगों की जिम्मेदारी भी है।
Satyapal Malik जो जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल हैं, वो एक चीज़ और बोले हैं कि हमारी मीटिंग थी देश की राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी से, लेकिन पता चला रास्ते में कि हमारी मीटिंग कैंसिल हो गई <coughs> और पीएमओ से ये क्लियर होता है कि राष्ट्रपति किससे मिलेंगी किससे नहीं मिलेंगी।
नहीं, सही उनका है। उन्होंने जो कहा, देखिए देश का सबसे सर्वोच्च पद राष्ट्रपति जी का होता है, देश के नंबर वन नागरिक, और वह लोग जब अपना से डिसीजन नहीं ले सकता है हमको किससे मिलना है किससे नहीं मिलना है, तो वह लोग इस देश और इस राष्ट्र के लिए हम उन पर उंगली नहीं उठा रहे हैं, क्या कर सकता है?
हम्म
सोचने की बात है।
हम्म
और जब प्रधानमंत्री जी के कार्यालय से तय होता है कि महामहिम राष्ट्रपति जी से कौन मिलेंगे और नहीं मिलेंगे, तो प्रधानमंत्री के कार्यालय से ही राष्ट्रपति तक का संचालन होता है, सीधा बात है।
हम्म हम्म। तो Giriraj Singh को आखिर में क्या कहना चाहेंगे जो इस तरह की राजनीति करें? वो तो किसी धर्म का नाम नहीं लिए, संप्रदाय का नाम नहीं लिए, एक विशेष समुदाय बोले हैं।
Giriraj Singh को तो एक विशेष समुदाय, सीधा जानिए बीजेपी वाला के एक विशेष समुदाय का मतलब हमारे Muslim भाई होता है। आज क्या हो रहा है यूपी में, क्या है? जय श्री राम, बड़का बड़का झंडा लेके रोड पर जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम। मर्यादा पुरुष भगवान श्री राम के लोगों चरित्र हनन कर रहा है। हम लोग भी बोलते हैं, यह बात नहीं है कि हम लोग भगवान राम के विरोधी हैं, वह मर्यादा पुरुष थे, उनको सम्मान करते हैं। हमारे घर में भी जाइएगा तो आपको भगवान राम का फोटो मिलेगा, इसलिए फोटो मिलेगा कि हम लोग ऋषि कुल से हैं, हमारा कुल देवता समरी माता हुआ, इसलिए हम लोग ऋषि कुल से हैं। हम उस राम को मानते हैं, उस भगवान राम को मानते हैं जो माता सबरी का जूठा बैर खाया था।
और जो शंभुक की हत्या किया वो
उस राम को हम नहीं मानते।
तो सेम है, अलग अलग
सेम नहीं है, सेम कैसे है? एक, एक राम होता है, एक जय श्री राम होता है, एक सीताराम होता है। हम लोगों के तरफ भी बोला जाता है सीताराम, लोग बोलते हैं, नारी का सम्मान भी बना रहता है और उसके बाद उनका उच्चारण भी हो जाता है।
हम्म हम्म
तो ये लोग जो है से सीता मैया को छोड़ दिए,
हम्म
राम के लेकर चल रहे हैं, जय श्री राम कर रहे हैं। तो बगैर महिला के कोई भी राष्ट्र, कोई भी देश या कोई भी लोग विकास नहीं कर सकता है, कर सकता है। तो जब सीता मैया का पहला नाम आता, अब कोई भी देवी देवता जो पुराने लोग हैं, कोई भी नाम आता है तो पहला जो है से उनके अर्धांगिनी की नाम आती है, सीताराम, राधे कृष्ण, शिव पार्वती, पार्वती शिव।
हाँ अच्छा अच्छा। ये जो ज, ज, जहरीली शराब पर यू टर्न जो लिए हैं नीतीश कुमार।
हम्म। जहरीली शराब पर नीतीश कुमार यूटर्न नहीं लिए हैं। जहरीली शराब का सुनिए ना, हम आपको बताते हैं।
नहीं कैसे लिए?
जहरीली शराब का जब मामला हम लोग बोले थे विधानसभा में, विपक्ष के लोग कई दिन सदन को भी बाधित किए थे बीजेपी के लोग, तो हम लोग भी माननीय मुख्यमंत्री जी से जाके मिल के कहे थे कि सर जो गरीब लोग हैं वही वह जहरीली शराब पीता है और वह मर जाता है, और वह पी के मरता है तो नो वह अपना बच्चा को पूछ के पीता है, नो वह अपना पत्नी के पूछ के पीता है, न माँ बाप के पूछ के पीता है, तो जो उसका आश्रित है उसको क्या गलती है सर, इसलिए मुआवजा मिलना चाहिए। और इस बात को माननीय मुख्यमंत्री जी ने स्वीकार किया है, इसके लिए उनको धन्यवाद देते हैं।
तो चिराग पासवान भी डिमांड किए थे कि मुआवजा मिलना चाहिए।
क्या चिराग पासवान क्या किए थे, नहीं किए थे, वो डिमांड किए थे, हम माननीय मुख्यमंत्री जी से मिल के कहे थे। सभी लोग जो Dalit वर्ग के लोग हैं, चिराग पासवान जी भी Dalit वर्ग के लोग हैं, उन्होंने भी Dalit वर्ग की बात को समझा कि नहीं अगर मर जाता है कमाने वाला तो घर में दिक्कत होता है, तो उन्होंने भी मांग रखा, अच्छी बात है।
चलिए, तो Rambriksh Sada जी से बात किए गिरिराज सिंह के उस बयान को लेकर जिसमें उन्होंने कहा कि इस देश में डेढ़ सौ ऐसे जिले हैं जहां ऐसे लोग हैं जो एक एक दर्जन बच्चा पैदा करते हैं, जिनकी वजह से देश की आबादी तेज़ी से बढ़ी और कहा जा रहा है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश भारत हो गया, जबकि 2011 के बाद भारत में जनगणना ही नहीं हुई। 2021 में होना था, नहीं हुई। तो पूरी बातचीत कैसी लगी बताइए कमेंट बॉक्स में। फेसबुक वीडियो देख रहे हैं पेज को लाइक फॉलो नहीं किया कर लीजिए। यूट्यूब पे वीडियो देख रहे हैं सब्सक्राइबर नहीं घंटी बजा कीजिए। जय भीम, जय भारत।